हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं साधना पांडे मार्गदर्शन पे आपका स्वागत करती हूँ। तो चलिए दोस्तों, आज हम जानेंगे कि नवरात्रि में कलश विसर्जन कैसे और कब करना है। देखिए, कलश विसर्जन नौमी तिथि को होता है। नौमी तिथि को आपको कलश विसर्जन करना है और नौवीं तिथि में ही आपको कलश विसर्जन विधिवत भली प्रकार से कर देना है। तो कैसे करना है, तो देखिए, सुबह सवेरे आप अगर कन्याओं को खिलाते हैं, हवन करते हैं, तो सबसे पहले जो है आप कन्या खिलाएंगे। सबसे पहले आप माँ की जो सामान्य पूजा होगी वो आप पूजा कर लीजिएगा। उसके बाद आप कन्या भोज करिएगा, कन्या को भोजन कराइएगा और कन्या को भोजन कराने के बाद आप हवन करिएगा, हवन करिएगा। उसके बाद कन्याओं को भोजन कराइएगा। उसके बाद अब आप क्या करेंगे वो मैं बताती हूँ। आप हाथ में थोड़ा सा अक्षत ले लेंगे और अक्षत लेने के बाद आप इस अक्षत को लेकर भगवान से प्रार्थना करेंगे कि हे भगवान, मैं आपका आह्वान विसर्जन कुछ नहीं जानती हूँ, मैं जो है अनजान हूँ, नादान हूँ, जो भी पूजा में गलती हो उसके लिए प्रभु क्षमा प्रार्थी हूँ, ऐसा बोलना है। और आपको मान लीजिए ये सारे काम करने के बाद विसर्जन करना है। अगर आप कन्या पूजन नहीं करते हैं तो कम से कम किसी मंदिर में पैसा या प्रसाद कुछ भी चढ़ा दें, इससे भी माना जाएगा कि आपका कन्या पूजन हो गया। हवन कर लीजिए। और हवन कन्या पूजन में हर बार कंफ्यूजन होता है कि क्या करें, तो सबसे पहले हवन करेंगे क्योंकि हवन के बाद पूर्णाहुति भोज किया जाता है। तो हवन के बाद कन्या पूजन करेंगे। कन्या पूजन के बाद आप जब कन्याएं आपके घर से चली जाएं, उनको उपहार, गिफ्ट वगैरह जो भी आपका है वो दे दें। और अगर आप कन्या पूजन नहीं कर पाते हैं तो कन्याओं के लिए कुछ पैसे निकाल कर रख लीजिए, हवन कर लीजिए। उसके बाद आप माता रानी की विधिवत, आप माता रानी के पास आइए, विधिवत उनको फिर से भोग लगाइए। तो जो भी भोग लगाए हैं आप वो सब विधिवत उनको भोग लगाइए, परिवार के साथ उनकी आरती करिए, क्योंकि ये आज नवरात्रि की अंतिम आरती है, क्योंकि अब फिर शाम को कलश विसर्जन के बाद आरती नहीं होती है। तो आप माँ की विधिवत परिवार के साथ आरती करिए। सब आरती वगैरह आपका हो जाए अच्छे से, तो अब उसके बाद अब आपको क्या करना है कि अब माँ को हम करेंगे विसर्जन। तो विसर्जन देखिए, विसर्जन का ये चावल हाथ में ले लेना है और फोटो मूर्ति पे नहीं छोड़ा जाता है, केवल कलश पे। जो चीज़ें हमको रखना है उनका विसर्जन नहीं करेंगे। तो आवाहनम न जानामि न जानामि विसर्जनम पूजा च न जानामि क्षम्यताम परमेश्वरी बोलते हुए जो अक्षत है वो कलश पे डाल देना है। ये ध्यान रखिएगा कि फोटो और मूर्ति पे ये चावल नहीं जाना चाहिए, ये बात बहुत विशेष है। फोटो और मूर्ति पे ये चावल आपको बिल्कुल नहीं जाना चाहिए, इस बात का ध्यान दीजिए। उसके बाद अब आपको करना है कलश विसर्जन। तो थोड़ा सा कलश को आप उस स्थान से खिसका दीजिए, हटा दीजिए। अब आपका कलश विसर्जन हो गया। अब आप चौकी पे रखी हुई सामग्रियों को क्या करेंगे वो बताती हूँ। तो सबसे पहले तो देखिए ये जवारे हैं और मान लीजिए मैं अभी आपको करके देख रही हूँ तो जवारे निकले नहीं हैं। इन जवारों को नदी तालाब में विसर्जन किया जाता है।
इससे क्या होता है कि मछलियों का अच्छा भोजन भी हो जाता है और हमें कहीं ना कहीं पुण्य मिलता है। अगर आप नदी तालाब आपके आसपास नहीं है तो आप एक गड्ढा खोदकर उनमें भी ये जवारे डाल सकते हैं, कहीं गमले पे भी डर लगा सकते हैं। तो जैसे हो आप इसे बिल्कुल कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सबसे पहले तो इन्हें आप एक तरफ करिए आज जवारों को। उसके बाद जो भोग प्रसाद है उसे आप परिवार के साथ बांटकर खा जाएं। जो भोग प्रसाद है वो बांट के खा जाइए। जो अखंड दीप है अगर वो जल रहा है तो आप उसे वहीं जलने दीजिए या किनारे कहीं रख दीजिए, जलने दीजिए, उसको बुझाइए नहीं। जब तक घी है, तेल है, उसे जलने दीजिए। और एक चीज़ का ध्यान आपको रखना है कि जो गौरी गणेश आपने बनाया है इनको तुरंत विसर्जन नहीं करेंगे। इनको उठाकर अपने घर के मंदिर में रख लीजिएगा। दस दिन, पंद्रह दिन, एक महीने के बाद इनका विसर्जन करेंगे। इनको तुरंत विसर्जन नहीं किया जाता है, तो इनको उठा करके अपने घर के मंदिर में रख लीजिए। उसके बाद दोस्तों अब आती है बारी कि कलश पे चढ़े हुए नारियल का क्या करते हैं। देखिए, कुछ लोग बोलते हैं कि वो नारियल का प्रसाद खाते हैं और कुछ लोग बोलते हैं कि वो नारियल का प्रसाद जो है वो नहीं खाना चाहिए। तो करना क्या चाहिए? देखिए, नारियल का जो ये प्रसाद होता है, इसके ऊपर जो रखा हुआ नारियल होता है, इस पे हम देवी देवताओं का आह्वान हो कर देते हैं। तो ऐसी मान्यता है कि इसमें देवी देवताओं का अंश आ जाता है, इसलिए इस नारियल को देवी समझकर प्रवाहित करना चाहिए। बाकी अलग-अलग मान्यता, जैसा आपका आपके यहाँ की मान्यता है उस मान्यता का निर्वाह करिए। बाकी तो इस नारियल को प्रवाहित करना ही उत्तम होगा। उसके बाद इस पे रखा हुआ जो अनाज होता है उसको क्या करेंगे, तो आप पंडित जी को दान कर सकते हैं, गरीब को दान कर सकते हैं, या घर में कोई कन्या है तो आप उन्हें भी दे सकते हैं, वो कहीं भी अपना पक्षियों को खिला दें। या फिर जैसे, अ, ज-, अ, मतलब पहले तो ये होता था कि इसमें कुछ और अनाज मिला करके कन्याओं को दिया जाता था, तो वो ले जा करके उससे कुछ टॉफ़ी वगैरह खा लेती थी। अब ऐसा कुछ नहीं होगा तो पक्षियों को डाल दीजिएगा, सबसे बेहतर यही होगा। और नारियल जो है सारी चीज़ें जो प्रवाहित करने के लिए जा रही हैं उन्हीं के साथ चली जाएगी। और जो ये पल्लव वगैरह है जो विसर्जित करने की चीज़ें हैं वो चली जाएंगी। अब उसी में विसर्जन, अब जो कलश में पानी है वो पानी नौ दिनों तक काफ़ी पवित्र है, तो घर में चारों तरफ आप इस पानी को छिड़क दीजिएगा। आप हाथ से भी छिड़क सकते हैं, फूल से भी छिड़क सकते हैं और आम के पल्लों से, जैसे हो आप इसको पूरे घर में छिड़क दीजिएगा। और इसमें जो रखा हुआ जो सिक्का होता है, सुपारी रहता है, तो उसको अपने घर के मंदिर में या फिर अपने तिजोरी में इसे रख लिया जाता है। ये काफ़ी उत्तम, काफ़ी पवित्र माना जाता है। इससे माना जाता है कि धन की बरकत होती है। और ये कलश क्या करेंगे, तो कलश को सुखा लीजिए और इसमें चावल या गेहूं भर के रखा जाता है छः महीने के लिए। इसके बाद अगर कोई उपयोग हो तो आप इनमें पौधे वगैरह लगा सकते हैं या फिर इन्हें भी विसर्जित तुरंत के तुरंत भी किया जा सकता है। और अगर ये लोटे जो हैं आपके, लोटा है जैसे पीतल का, तांबे का, फूल का, तो आप उसको ले जा कर के और अपने घर में धो करके पूजा वगैरह के काम में ला सकते हैं। इसके बाद माता रानी का जो ये स्थान है इसे आप खाली कर दीजिए। आप अपनी देवी जी को उठाकर मंदिर में रख दीजिए। अगर आप अलग लगाए हैं चौकी तो आप अपनी देवी जी को मंदिर में रख दीजिए और बाकी ये जो चावल वगैरह हैं सब पक्षियों को डाल दीजिए। और जो कलश पर बिछाया हुआ कपड़ा है इसे धोकर आप फिर से यूज में ला सकते हैं पूजा पाठ की, तो कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। सारी चीज़ें अगर आप षोडश मातृका बनाए हैं, नवग्रह बनाए हैं, तो उन चावलों को आप पक्षियों को डाल दें। जो कलर किया हुआ चावल उनसे भी लोग षोडश मातृका नवग्रह बनाते हैं, तो वो पक्षियों को डाल दीजिए। आप ये सारे काम कर सकते हैं। तो बस इसी तरह से करके आपका विसर्जन हो जाएगा। जो लोग नवरात्रि के नौ दिनों का विसर्जन कब करना है वो भी बता देती हूँ। तो दोस्तों विसर्जन आपका दसवीं को बारह तारीख को होगा, ठीक है। एक दिन पहले सिर्फ कलश हम डुलाएंगे, बाकी ये जो चौकी खाली करने का काम है वो बारह तारीख को होगा। तो ये चीज़ आप समझ लीजिए। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आपने तो ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए अब मैं मिलती हूँ आपसे अन्य वीडियो में। धन्यवाद। हर हर महादेव।